तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप CapCut एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और CapCut एप्लीकेशन में जब आप अपने templates वगैरह यूज़ करने का ट्राई करते हो तो आपको यहाँ पर templates वगैरह देखने को नहीं मिलते हैं। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जो templates हैं आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर देना, ताकि अगर उनको template से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है CapCut एप्लीकेशन के अंदर तो यहाँ पर मैं उसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। यहाँ पर मैं आपको तीन सॉल्यूशन बताऊँगा, आप उनको अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए जान लेते हैं templates वगैरह अगर आपको CapCut एप्लीकेशन में शो नहीं हो रहे हैं तो आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको आपके Mobile की सेटिंग में आना होगा, देन उसके बाद स्क्रॉल करना है, ऐप्स देखने को मिल रहा है, ऐप्स पर क्लिक करना है, देन उसके बाद मैनेज ऐप्स, इस पर क्लिक करिए। सर्च बार में आकर CapCut एप्लीकेशन को सर्च करिए। आ चुकी है एप्लीकेशन, इसको यहाँ से ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको स्टोरेज देखने को मिल रहा है ऊपर की तरफ, यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे क्लियर ऑल डेटा लिखा है, तो क्लियर डेटा पर क्लिक करिए और नीचे क्लियर कैशे है, इसका क्लियर कैशे करिए। आप याद रखिए इसका सिर्फ क्लियर कैशे करना है, आपको क्लियर डेटा नहीं करना है। अगर आप क्लियर डेटा करेंगे तो आपका जितने भी प्रोजेक्ट्स वगैरह सेव किए होंगे सभी डिलीट हो जाएंगे, तो इस मेक श्योर कि आप इसका क्लियर कैशे ही करिए। देन उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको सेकंड काम क्या करना है, अपने CapCut एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना है। आपने अपनी CapCut एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको क्रोम में आना है। क्रोम में आने के बाद आपको यहाँ पर CapCut लेटेस्ट वर्जन लिखना है, CapCut लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड ये लिखना है और यहाँ से अपने CapCut के लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड कर लेना है। जो भी लेटेस्ट वर्जन होगा उसको यहाँ से डाउनलोड करना है। फिर आप उसको यूज़ करके देखेंगे तो आपके templates आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है तो एक और ट्रिक आप यूज़ कर सकते हैं। सर्च बार में आपको लिखना होगा हम्बल ट्रिक्स, कुछ इस तरह से आप लिखिएगा। देन नीचे आपको देखने को मिलेगा CapCut templates, ये वो वेबसाइट आप देख सकते हैं। CapCut template पर आपको क्लिक कर देना है। इसको फिर से रीलोड करते हैं। यहाँ पर कुछ इस तरह से आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आपको यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं ऐप सर्च, यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको ऐप सर्च में लिखना है capcut template. जैसे आप CapCut template लिखेंगे आपको यहाँ पर सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद जितने भी templates वगैरह होंगे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से आप उन templates को डाउनलोड कर सकते हैं, फिर आप जो है उसको यूज़ कर सकते हैं अपने CapCut एप्लीकेशन के अंदर। तो यही एक सॉल्यूशन है गाइज। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए एक और सॉल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइज बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.